नमस्कार दोस्तों आपका हमारे यूटूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है फोटो के दुवारा आप अपने पती को वश में कर सकते हैं जी हाँ दोस्तों जोती शास्तर के अंदर सबसे सरल और सबसे काम्याब उपाई आज आपके लिए गुरुमा सरोजेवी जी लेकर आए हैं जिसको आप एक बार कर लेंगे तो आपके पती हमेशा आपके वश में रहेंगे आपके पती जो आपको लगा तक परिशान करने कोशी कर रहे हैं उनको वश में करके अपने जीवन को सुखमई बनाने का ये सरल सा उपाई आपके लिए मदद कर सकता है और ये सुनहरी मौका आपके लिए लेकर आया है इस उपाय के अंदर जो भी मंतर का उप्योग आपके लिए किया जाता है वो आपके और आपके पती के गुड़ने के ऊपर ही अधारित होता है इसलिए बिना जानकारी भी किसी भी मंतर का इस्तमाला आप ना करे क्योंकि ये खास तोर पर आपके राशी के और आपके पती के राशी के हिसाब से ही त्यार किया जाता है तब ही ये आपके लिए कारे कर सकता है आई ये जानते हैं इस उपाई को करने की पूर्ण विदी के बारे में आपने क्या करना है आपने अपने पती की एक फोटोग्राफ लेनी है वो पासपोर्ट साइज भी हो सकती है या फिक बड़ी फोटोग्राफ भी हो सकती है उस फोटो के पीछे आपने अपना और अपने पती का नाम प्लस का निशान डाल कर लिखना है ये करने के बाद एक प्रिद्द किया हुई मंत्र का चाप 101 बार खतम ना कर लें। इसके बाद आपने इस फोटो को या तो अपने पर्स में रखना है या फिर आप इसको अपने तक्ये के नीचे भी रख सकती हैं। हमेशा इसको अपने शरीर के साथ लगा कर रखना है। आप इसको जहाँ पर भी आप जाती हैं। आप कहीं पर भी जाएं। तो इस फोटो को आपने अपने पास जुरूर रखना है। जब तक ये फोटो आपके पास रहेगी तब तक आपके पती आपके वश में रहेंगे। जो आपको परिशान करते थे, आपको मारते पिड़ते थे, आपको कहना नहीं मानते थे, वो यह सब करना बंग करतेंगे और जो प्यार आप अपने पती से चाहती हैं, वो प्यार आपको अपके पती से मिलेगा और आपके पती आपसे पहले से भी जादा प्यार करना शुरू करतेंगे आपका कहना मानते रहेंगे और आपके वश में रहेंगे तो अगर आप ये उपाए करना चाहते हैं इस उपाए के अंदर यूज होने वाले मंतर के बारे में पूर्ण जानकार लिएना चाहते हैं तो बिना देर करते हैं स्क्रीन पर दिये एक नमबर पर कॉल करके आप गुरु मासुरो देवी जी से संपर्क कर सकते हैं तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक शिए सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद